हेलो दोस्तों, kitchen king special dish में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की रेसिपी मैं आपके साथ कद्दू के पत्तों की एक नई और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने ये फ्रेश ताज़ी कद्दू के पत्ते ले लिए हैं, ये हमारे घर में ही लगे हुए हैं। तो इसे मैंने अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है और अब इसके हम डंठल को इस तरीके से काट करके हटा देंगे। और अगर इसके डंठल ज़्यादा मोटे हों तो इस तरीके से आप इसे हल्का हल्का चाकू से काट करके हटा सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम सारे ही पत्ते को साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए, बस इस तरीके से हमें चाकू से इसे छील लेना है। ये देखिए, तो इसके जो नसें हैं वो निकल जाएगी और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। और ये देखिए, मैंने सारी पत्तियों के डंठल को काट करके हटा दिया है और अब इसे हम साइड में रख देंगे और इसके लिए एक बैटर तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम एक बर्तन ले लेंगे और अब इसमें हम एक कटोरी बेसन डालेंगे। इसी के साथ इसमें हम आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, साथ ही स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। और इसी के साथ इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए यहाँ पर मैंने एक हरी मिर्च, थोड़े से लहसुन की कलियाँ और अदरक को दरदरा कूट करके लिया है, इसे डाल देंगे। और सभी चीज़ों को डालने के बाद अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच अजवाइन को इस तरीके से हाथों से क्रश करके डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और फिर इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक गाढ़ा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो एक बार इस तरीके से इसे ज़रूर बना करके देखिएगा। और ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसका एक बैटर तैयार कर लिया है। तो इसे हम साइड में रख देंगे और एक थाली को इस तरीके से पलट करके रख लेंगे। फिर इसमें हम ये कद्दू के पत्ते रखेंगे और फिर इसमें हम इस बैटर को इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके इसमें फैला देंगे। ये देखिए, इस तरीके से। तो इसे आप हाथों से भी फैला सकते हैं या फिर इस तरीके से चम्मच से भी इसे फैला सकते हैं। और इस तरीके से एक और दूसरा पत्ता लेंगे और इसे हम इस तरीके से सेट कर लेंगे और इसके ऊपर रख देंगे। और फिर इसके ऊपर हम बेसन का बैटर इस तरीके से फैलाएंगे और इस तरीके से हमें चार से पाँच पत्ते रखना है और इसी तरीके से इसे तैयार कर लेना है। ये देखिए, और अब इसके साइड को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे, ये देखिए। और फिर एक साइड से हम इस तरीके से इसे रोल करते जाएंगे। तो इस तरीके से ये देखिए, एकदम टाइट इसे रोल करेंगे। तो ये ये देखिए, बहुत ही अच्छे से इसकी ये रोल बन करके तैयार हो गई है। और इसके साइड में हम थोड़ा-थोड़ा बेसन लगा करके इसे अच्छे से चिपका देंगे। तो इस तरीके से ये रोल बन करके तैयार है। और इसी तरीके से हम बाकी के पत्तों से रोल बना करके तैयार कर लेते हैं।
तो ये देखिए इस तरीके से मैंने सारे ही पत्तों के रोल बना करके तैयार कर लिए हैं और अब इसे हम स्टीम करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी को पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और इसके ऊपर एक छन्नी रख दी है और इसमें हम इस रोल को रख देंगे और फिर इसे हम ढक देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसे स्टीम होने देंगे। 10 से 15 मिनट बाद ये बहुत ही अच्छे से स्टीम हो जाती है। तो इसे हम निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। और अब हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें हम डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च, एक बड़े साइज का प्याज लिया है जिसे मैंने इस तरीके से काट करके लिया है। इसी के साथ यहाँ पर आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली हैं, छोटा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। इन सभी चीज़ को डालने के बाद अब इसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक चम्मच साबुत धनिया डालेंगे और सात से आठ काली मिर्च के दाने डालेंगे और फिर हम इन सभी चीज़ों को पीस लेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं जिससे कि ये बहुत ही अच्छे से पीस करके तैयार हो जाएगा। और ये देखिए मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से पीस करके पेस्ट तैयार कर लिया है। और यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इसे हम बारीक काट लेंगे। और ये देखिए ये अच्छे से ठंडी हो गई है। तो चलिए अब इसे हम काट लेते हैं। तो इसे हम आधे आधे इंच की दूरी पर काटेंगे। ये देखिए इस तरीके से। आप इसे मोटा काटना चाहते हैं तो मोटा भी रख सकते हैं, आप इसे अपने हिसाब से इसकी साइज रख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसे काट लेते हैं। और ये देखिए मैंने सारे ही रोल को इस तरीके से काट लिया है और ये देखिए बहुत ही बढ़िया ये बन करके तैयार हुई है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसे फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने गैस पर कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में हम डालेंगे तेल। तो यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं लिया है, यहाँ पर मैंने लगभग आधी कप के करीब तेल लिया है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे, फिर हम इसमें एक एक करके इन्हें डालेंगे और इन्हें हम दोनों साइड से उलट पुलट करते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये बन जाती है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए ये दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। और इसी तरीके से हम बाकी के बचे रोल को भी फ्राई करके निकाल लेते हैं। और ये देखिए मैंने सारे ही पकोड़े बना करके तैयार कर लिए हैं। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए अब इसके लिए हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म है, इसी तेल में हम ये सब्जी बनाएंगे। और यहाँ पर मैंने पंचफोरन लिया है, जिसमें मैंने सरसों, जीरा, अजवाइन और सौंफ और मेथी लिया है। और अगर आपके पास पंचफोरन नहीं है तो आप इसमें सिंपल सरसों और जीरा ही डाल करके तड़का दे सकते हैं। और फिर इसमें हम थोड़ा सा हींग डालेंगे, थोड़ी सी करी पत्ते डालेंगे और जो हमने मसालों का पेस्ट बना कर रखा है इसे डाल देंगे और मसालों को हम अच्छे से भूनेंगे। साथ ही इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और फिर इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
और इसी के साथ इसमें हम कुछ मसाले भी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाला है। और सभी मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसे हम अच्छे से भुनेंगे। मसाले जितने अच्छे से भुनेंगे सब्ज़ी हमारी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए मसाले अच्छे से भुन गई है। तो अब इसमें हम टमाटर को बारीक काट करके डाल देंगे और इसे भी मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। साथ ही इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक एकदम हिसाब से डालेंगे क्योंकि हमने पहले भी नमक का यूज़ किया हुआ है, तो ग्रेवी के हिसाब से ही इसमें नमक डालेंगे और फिर इसे हम ढक करके अच्छे से पकाएंगे। और इसे पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये देखिए टमाटर भी अच्छे से पक चुकी है और इसे हमें बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि ये अच्छे से पके। और मसाले अच्छे से पक चुके हैं तो अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर पानी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं जितना आपको सब्जी में ग्रेवी चाहिए। तो इसे हम ढक देंगे और इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। और ये देखिए ग्रेवी में बहुत ही अच्छे से उबाल आ चुके हैं। और अब इसमें हम पकौड़ों को डाल देंगे और इसे हल-, हल्के हाथों से चला लेंगे और इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। और ये देखिए सब्जी में बहुत ही अच्छे से उबाल आ चुके हैं। तो इसे हम हल्के हाथों से इस तरीके से चलाएंगे। और ये देखिए इस तरीके से इसकी ग्रेवी है, ये ठंडी होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो अब इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, और बस इस तरीके से हल्के हाथों से ही हमें इसे मिलाना है। और गैस को अब बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे ढक करके छोड़ देंगे। उसके बाद इसे हम सर्व करेंगे। तो इसे हम ढक देते हैं और पाँच मिनट बाद इसे हम देखेंगे तो ये देखिए इस तरीके से हमारी ये सब्जी बन करके तैयार हुई है। और इसकी ग्रेवी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है। ये देखिए, और बहुत ही टेस्टी हमारी ये सब्जी बन करके तैयार हुई है। तो अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी सब्जी बन करके तैयार हुई है और एकदम अलग तरीके से ये सब्जी बन करके तैयार हुई है। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है और बनाने में बहुत ही आसान है। ये देखिए, तो इस तरीके से आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसी तरीके की और भी रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।